ThePrint के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।
अगर टेलीविज़न न्यूज़ चैनलों को देखें तो एक तरह से किसान आंदोलन टीवी न्यूज़ चैनलों की खबरों से गायब हो चुका है। तो क्या ये मान लिया जाए कि किसान आंदोलन खत्म हो चुका है? जो गाज़ीपुर बार्डर है वहाँ पर उन तंबुओं में किसानों की संख्या काफ़ी कम गई है। राकेश टिकैत अभी जमे हुए हैं, लेकिन वो जो संख्या थी, जो जन सैलाब था, वो काफ़ी कम हो गया है। लेकिन सिंघू बॉर्डर और टिकरी बॉर्डर पे अभी भी सैलाब है, अभी भी ट्रैक्टरों की संख्या है। जो कल रेल रोको अभियान था किसानों का, उसको लेकर भी एक तरह से अगर आप उसकी रिपोर्टिंग पढ़ें तो आपको समझ में नहीं आएगा कि किसान आंदोलन का इम्पैक्ट था या नहीं था रेल रोको अभियान पर। हिंदू को पढ़ें तो लगेगा कि वहाँ पे जो रेल रोको अभियान था उसका खासा इम्पैक्ट हुआ है। इंडियन एक्सप्रेस में एक बड़ी फ़ोटो छपी है जिसमें कि महिलाएं पटरियों पर बैठी हुई है, लेकिन जो सरकार का वर्जन है, सरकारी वर्जन ये कहता है कि कोई खास असर नहीं हुआ और रेलवे आगमन जो था सुचारू रूप से चल रहा था। वैसे तो सच के कई सारे स्वरूप होते हैं लोकतंत्र में, एक सरकार का सच होता है, एक विपक्ष का सच होता है और जो असली सच, सच होता है वो उन दोनों के बीच में झूलता रहता है। तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि किसान आंदोलन आखिर जा कहाँ रहा है। क्या गाज़ीपुर बार्डर से जो संख्या कम हो रही है वो एक तरह से संकेत दे रहा है कि किसान आंदोलन कमज़ोर हो रहा है, राकेश टिकैत की जो ताकत थी वो कमज़ोर हो रही है, या फिर वो ताकत बॉर्डर से शिफ्ट होकर गांव में महापंचायत में चली गई है और सरकार किस तरह से, किस स्ट्रैटेजी के तहत, किस रणनीति के तहत इसे निपटने की तैयारी आने वाले दिनों में कर रही है। तो PurePolitics में बात किसान आंदोलन की, राकेश टिकैत की। सबसे पहले शुरुआत करते हैं गाज़ीपुर बार्डर से। गाज़ीपुर बार्डर पर देखें तो किसानों की जो संख्या है वो लगातार आ, कम होती जा रही है। पिछले हफ्ते में ढेर सारे किसान उस बॉर्डर से चले गए हैं, वहाँ पे संख्या काफ़ी कम हुई है। राकेश टिकैत का कहना है कि ये जो सारे जो किसान हैं वो चूँकि इस समय हार्वेस्ट का सीज़न है तो इसलिए वो अपने खेतों में गए हैं और लेकिन अगले कुछ दिनों में वो संख्या बढ़ जाएगी। जो दूसरा बॉर्डर है सिंघू और टिकरी बॉर्डर, वहाँ पे किसान आंदोलन आ, उतना कमज़ोर नहीं हुआ है जितना कि गाज़ीपुर बार्डर पे वो दिखता है, जो विजिबल है। लेकिन आ, अगर पंजाब इलेक्शन का जो निकाय चुनाव था उसके इम्पैक्ट को देखें, उसकी जो आ, एक तरह से उसका जो रिजल्ट आया उससे ये साफ दिखा है कि किसान आंदोलन का पंजाब में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है। तो पंजाब में जो किसान आंदोलन का जो स्वरूप है वो बाकायदा उसी रूप में है, उसी रूप में वो बहिष्कार बीजेपी नेताओं का जारी है। और बीजेपी के कई सारे नेताओं से आप बात करें तो वो कहते हैं कि पंजाब में और haryana में तो उन्हें गांव में घुसने नहीं दिया जा रहा है, वो सिर्फ शादियों वगैरह में जा सकते हैं, लेकिन वैसे पंचायत करने के लिए वो नहीं घुस पा रहे हैं। haryana और पंजाब की स्थिति तो ये है कि वहाँ पर किसान आंदोलन जो है अभी भी मजबूत है और बीजेपी की बीजेपी ने अपने कैडर को कहा है कि उन इलाकों में जाकर वो किसान संगठनों से मिले, खाप पंचायत से मिले।
लेकिन क्या इससे जो वेस्टर्न यूपी, जो गाज़ीपुर बार्डर पे जो संख्या कम हो रही है, वो किसान आंदोलन के नेताओं के लिए चिंता की बात है, चिंता देने वाली बात है, क्योंकि संख्या अगर कमेगी तो कहीं ना कहीं एक तरह से ये समझा जाएगा कि किसान आंदोलन कमज़ोर हो रहा है और किसान जो हैं वो अपने घरों की तरफ लौट रहे हैं। ये अलग बात है कि उस पर हम अलग से चर्चा करेंगे कि वो कितना फ़ायदेमंद होगा सरकार के लिए और कितना नुकसानदेह होगा, क्योंकि अगर किसान बॉर्डर से बिना कुछ लिए हुए जाते हैं, अगर उन्हें कुछ भी नहीं मिलता, वो कितने खतरे की घंटी होगी पंजाब के लिए, haryana के लिए और वेस्टर्न यूपी के लिए। लेकिन फिलहाल जो दिखता है, जो किसान आंदोलन के नेताओं से बात करें और जो एक मूवमेंट का जो शक्ल दिखता है, वो कहीं दूसरी डायरेक्शन में जा रहा है। यानी कि किसान आंदोलन के जो नेता हैं उनको भी ये लग रहा है कि चूंकि पंजाब और haryana को छोड़ दें और ख़ास करके पंजाब को अगर छोड़ दें तो वेस्टर्न यूपी और जो haryana का किसान हैं वो आ, वो उतने इन्फ्लुएंशियल नहीं हैं, वो उतने रिसोर्सफुल नहीं हैं जितने पंजाब के किसान हैं। तो इसलिए जो वेस्टर्न यूपी के किसान हैं वो अपने खेतों में काम करना उनकी प्रायोरिटी है, वो फसल को काटना, उपजाना, गन्ने को मिल तक पहुंचाना उनकी इस समय प्रायोरिटी है। तो इसलिए किसान आंदोलन एक तरह से कहीं ना कहीं वो ghazipur बार्डर से शिफ्ट होकर वो महापंचायत की शक्ल ले चुका है। और इसलिए अगर आप देखें कि वेस्टर्न यूपी में और haryana में जितनी भी महापंचायतें हो रही हैं उसमें काफ़ी बड़ी भीड़ उमड़ रही है, चाहे वो जयंत चौधरी की महापंचायत हो या फिर कांग्रेस की महापंचायत हो। तो वो एक तरह से किसान आंदोलन का की जो महापंचायत थी वो एक पॉलिटिकल पंचायत में तब्दील हो चुकी है और किसान आंदोलन एक तरह से गांव में शिफ्ट हो चुका है, वो महा महापंचायत में शिफ्ट हो चुका है। और जिस तरह से राकेश टिकैत ने ये धमकी दी है कि वो आ, किसानों को लेकर पश्चिम बंगाल जाएंगे, क्योंकि राकेश टिकैत को ये लगता है कि सरकार की जो दुखती रग इस समय है वो पश्चिम बंगाल का विधानसभा चुनाव है और अगर सरकार उन्हें तवज्जो नहीं दे रही या बातचीत के लिए नहीं आ रही और वो पश्चिम बंगाल जाकर अगर सरकार को परेशान कर सकते हैं, वहाँ पे किसानों को मोबिलाइज कर सकते हैं, तो सरकार कहीं ना कहीं उससे और डरेगी और बातचीत की टेबल पर आएगी। तो ये किसानों की जो बदलती हुई स्ट्रैटेजी है कि वो बॉर्डर से अपने आंदोलन को गांव में, शहरों में शिफ्ट कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि बॉर्डर पे बहुत दिनों तक, यानी कि पचासी नब्बे दिनों तक किसानों को बांध कर रखना संभव नहीं हो पाएगा। तो इसलिए आंदोलन को डिसेंट्रलाइज करके उन इलाकों में ले जाया जाए जहां पे किसान अपने खेती भी करे और आंदोलन में भी शरीक हो सके। तो ये एक स्ट्रैटेजी का पार्ट है किसान आंदोलन जो संगठन है जो इस आंदोलन को चला रहे हैं। अब सरकार की स्ट्रैटेजी क्या है? सरकार पंजाब की जो एक तरह से एजिटेशन है उसको लेकर अभी भी क्लूलेस है, यानी कि सरकार के पास कोई ठोस स्ट्रैटेजी नहीं है। सरकार सिर्फ वेच एंड वॉट वॉच की स्थिति पे है कि वो देखती देखती रहेगी कि किस तरह से आंदोलन कमज़ोर हो रहा है या किस तरह से मजबूत हो रहा है, क्योंकि पंजाब में हालात अभी भी सुधरे नहीं हैं और जो अर्बन और रूरल यानी कि विलेज वर्सेस अर्बन जो डिवाइड है वो काफ़ी गहराता जा रहा है और ख़ास करके सिख किसान वर्सेस जो हिंदू किसान की जो लड़ाई है वो और एक तरह से वो जो डिवाइड है और गहरा रहा है। ये सरकार के लिए खतरे की घंटी हो सकती है क्योंकि पंजाब एक बॉर्डर स्टेट है। haryana की स्थिति भी सेम है कि haryana में जो जाट किसान हैं और जो जाट बहुल इलाके हैं वहाँ पर आ, कोई मूवमेंट में कमी नहीं आ रही है और जो पंचायत है वहाँ पे भीड़ उमड़ रही है। अब सरकार की का जो फोकस एरिया है वो वेस्टर्न यूपी और haryana है, क्योंकि सरकार को लगता है कि पंजाब में कुछ किया नहीं जा सकता, तो इसलिए जो वेस्टर्न यूपी है, क्योंकि वेस्टर्न यूपी में अगले साल विधानसभा के चुनाव हैं और योगी के पास जो प्रचंड बहुमत है उस बहुमत में वो कहीं ना कहीं एक भारी रुकावट पड़ सकता है अगर जाट मुस्लिम की जो यूनिटी है वो कहीं ना कहीं फिर से बहाल हो गई। तो इसलिए वेस्टर्न यूपी पे सरकार खासा ध्यान दे रही है। अमित शाह ने जो पिछले दिनों बैठक ली थी उसमें जो जाट नेता हैं उन सबको लगाया गया है वेस्टर्न यूपी में जाके कैंपेन करने के लिए, haryana में कैंपेन करने के लिए। haryana में फ़िलहाल सरकार के पास मोहलत है, सिर्फ सरकार के पास दबाव ये है कि जेजेपी जो उनकी सहयोगी दल है उसके ऊपर दबाव है जाटों का कि वो कहीं ना कहीं सरकार से किनारा करे, लेकिन सरकार के लिए ज़्यादा खतरे की घंटी इस समय पंजाब नहीं है बल्कि वेस्टर्न यूपी है, क्योंकि पंजाब में सरकार को लगता है कि वैसे भी बीजेपी को कोई वहाँ पे आने वाले जो विधानसभा चुनाव है अगले साल उसमें कोई बीजेपी को कोई बहुत ज़्यादा गेन होने वाला नहीं है, क्योंकि मूवमेंट इतना ज़्यादा आगे बढ़ चुका है कि जो सिख किसान हैं वो बीजेपी को वोट नहीं देंगे। तो वैसी स्थिति में कम से कम जो वेस्टर्न यूपी का पॉकेट है उसको बचाया जाए, तो ये सरकार की स्ट्रैटेजी है। लेकिन देखना होगा कि किस तरह से राकेश टिकैत, जो कि 26 जनवरी के बाद एक नए उभरते हुए लीडर जाटों के इलाके में बने हैं, वो अपनी जन समर्थन को, अपने किसानों का जो सपोर्ट है उसको कैसे बरकरार रख पाते हैं, क्योंकि सिंधु और टिकरी बॉर्डर पे जो किसान हैं वो, वो अपने सपोर्ट बेस को नहीं खो रहे हैं। चैलेंज जो है वो राकेश टिकैत के लिए है। शंकर अर्निमेष, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन हमें लगातार भेजते रहें।